नमस्कार, Khurana's Forum में आपका स्वागत है। तेलुगु भाषा में बनी फिल्म पुष्पा अपने तेलुगु वर्जन से ज़्यादा बिजनेस हिंदी बेल्ट में कर रही है। आखिर यह फिल्म इतनी बड़ी सुपरहिट कैसे हुई? दरअसल फिल्म एक ऐसा माध्यम है जो दर्शकों को कुछ समय के लिए असलियत के दुनिया से परे ले जाता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप अपने जहन में कोई ऐसा इंसिडेंट सोचें कि जब आपका झगड़ा किसी के साथ हुआ हो और आपने यह सोचकर कि यह मुझ पर भारी पड़ेगा, वह झगड़ा टाल दिया हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके दिमाग में वह हमेशा घर कर जाता है कि मैं वहाँ पर उस शख्स का मुकाबला नहीं कर पाया। और जब आप फिल्मी पर्दे पर हीरो को हवा में उछलते हुए 20-25 लोगों को हवा में उछाल उछाल कर मारते हुए देखते हैं तो आप उससे अपने आप को रिलेट करने लगते हैं। कुछ समय के लिए आप एक यूटोपियन वर्ल्ड में चले जाते हैं। आपको जो असलियत में आप नहीं कर पाते वह फिल्मी पर्दे पर होता हुआ देखकर आप एक अलग ही दुनिया में खो जाते हैं। You feel better. Seventies के दौर में जब अमिताभ बच्चन टॉप पर थे और उनकी एक के बाद एक फिल्म सुपरहिट हो रही थी, उसमें यही कॉन्सेप्ट कामयाब था। उन्हें एंग्री यंग मैन के नाम से बुलाया जाता था। उनकी फिल्में त्रिशूल, दीवार, बहुत बड़ी लिस्ट है जिसमें एक आम आदमी अपने आप को उनके किरदार में देखता था। सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए, अन्याय के खिलाफ लड़ते हुए, जो कि असलियत में वह नहीं कर सकता, और फिल्मी पर्दे पर वह सब देखते हुए वह उसमें खो जाता था। Allu Arjun ने पुष्पा में वही सब किया। एक अकेला गरीब असहाय आदमी जो किसी के सामने झुका नहीं, भले ही इनका कैरेक्टर इलीगल एक्टिविटीज़ में शामिल दिखाया गया है, लेकिन पब्लिक को उससे कोई सरोकार नहीं। उन्हें उनका हीरो सब पर हावी और भारी दिखना चाहिए। विलेन उसके हाथ पैर बांध देगा तो भी वह विलेन को मारेगा, उसके ऊपर चारों तरफ से गोलियों की बौछार भी होगी तो भी वह उससे बचकर निकल जाएगा। यह एक अलग प्रकार का उत्साह पैदा करता है ऑडियंस में, और यही सबसे बड़ी वजह है पुष्पा के सुपर डुपर हिट होने में। Allu Arjun ने अपनी एक्टिंग स्किल्स से सबका दिल जीत लिया है और तेलुगु भाषा में बनी यह फिल्म हिंदी में डब्ड होने के बाद एक मनी स्पिनर बन गई है। हमारे क्रिकेटर इरफान पठान का यह अंदाज़ देखिए।
पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं।
झुकूंगा नहीं।